नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bharat Gyanakshar प्रस्तुत एक अनकही कहानी kargil series में। युद्ध के पांचवें दिन यानी दिनांक 6 मई 1999 को जब हमारे सैनिकों की पहली शहादत की खबर रक्षा मंत्रालय नई दिल्ली पहुंची तो पूरे देश में एक खलबली मच गई। इस खबर को इस्लामाबाद हेडक्वार्टर पहुंचाते पहुंचाते 8 मई हो चुकी थी। इस सनसनीखेज घटना का परिणाम कैसा होगा किसी को नहीं पता था। भारतीय जवान तैयार थे हमले के लिए, पर वह इस बात से अनजान थे कि दुश्मन कितने हैं और कब कहां से हमला होने की संभावना थी। दिन सातवां, दिनांक 9 मई 1999। आज सुबह से कोई हलचल नहीं हुई। इसी दिन शाम को पाकिस्तानी सेना की भारी गोलाबारी हुई। इस गोलाबारी की वजह से kargil पोस्ट का आयुध भंडार, जिसमें युद्ध का सारा सामान था, वह नष्ट हो गया और पहले ही दिन भारत को लगभग 127 करोड़ का नुकसान तो हुआ ही, पर साथ में दुश्मनों के बीच से युद्ध की सामग्री को ऊंचाई तक कैसे लेकर जाए, यह प्रश्न भी खड़ा हुआ। आज के समाचार से भारतीय मंत्रालय, भारतीय सेना और भारतीय जन सामान्य में बड़ी हलचल मच गई। इसके आगे क्या होगा, यही विचार ने सबके मन को दहला दिया था। अब हम उस वीर जवान को याद करते हैं जिसने देश की सुरक्षा में वीरगति को प्राप्त किया, राजकुमार पुनिया। राजकुमार पुनिया का जन्म 10 अक्टूबर 1976 में राजगढ़ तहसील के असली गांव में सुखराम पुनिया नामक कृषक के यहाँ हुआ था। राजकुमार बचपन से ही गंभीर प्रकृति के और ज़िद्दी व्यक्ति थे। जिस बात की हट कर लेते वह उसे पाकर ही रहते थे। गांव में सेकेंडरी तक की पढ़ाई करके उन्होंने 18 साल की उम्र में सेना में जाने का निर्णय किया। उनका निर्णय घर में सबने माना भी और उनका इस निर्णय में साथ भी दिया। 28 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को राजकुमार का चयन सेना के लिए हो गया और उसे आरंभिक प्रशिक्षण के लिए राजस्थान के श्री गंगानगर जिले में भर्ती कर दिया गया। दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे में उसे श्रीनगर में तैनात किया गया। 14 मई को इनकी यूनिट श्रीनगर से द्रास के लिए रवाना हुई थी। पैदल सैनिकों की एक टुकड़ी का लक्ष्य टाइगर हिल के निकट पहुंचकर मोर्चा संभालना था। 23 मई की रात करीब 16,000 फुट की ऊंचाई तक यह यूनिट पहुंच गई थी और 24 मई को अपने लक्ष्य की ओर बढ़ने लगी थी कि अचानक मोर्चे पर घुसपैठियों ने जवानों पर फायरिंग शुरू कर दी थी।
इस फायरिंग का मुकाबला टुकड़ी ने जमकर किया और गोलीबारी के दौरान राजकुमार को गोली कनपटी के पास लग गई, लेकिन राजकुमार ने जख्मी होने के बावजूद अपने एलएमजे से दुश्मनों पर गोलियां चलाई रखी, लेकिन अंततः वह मोर्चे पर ही शहीद हो गए। लगातार गोलीबारी की वजह से 16 घंटे बाद संघर्ष कर भारतीय जवानों ने राजकुमार का शव प्राप्त किया। 29 मई को उनके गृहनगर में स्वसैन्य सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया और इस प्रकार उन्होंने भारत माँ की रक्षा के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी। धन्यवाद।